हेलो दोस्तों, अगर आप एक Student हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाला है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं ABC ID card कैसे बनाया जाता है अपने मोबाइल फ़ोन से। दोस्तों ABC ID card का फुल फॉर्म होता है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स होता है। दोस्तों आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन लेने जाएंगे तो आपसे ABC ID card मांगा जाएगा, तब जाके आपका वहाँ पर एडमिशन होगा, यानी ABC ID डालने के बाद ही आपका फॉर्म फिलअप होगा। सो इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूं कैसे आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ABC ID card create करेंगे, कैसे बनाएंगे। बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो यहाँ पे आप सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर ABC ID card बनाना सीख जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों यहाँ पर मुझे बहुत सारा comment भी आया, इससे पहले मैंने और एक ऑलरेडी मैंने वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन मुझे बहुत सारा comment भी आया था, सर मेरे पास रोल नंबर नहीं है, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, इनरोलमेंट नंबर नहीं है, न्यू एडमिशन लिए है सर, या मेरे पास कुछ भी नहीं है, एडमिशन ईयर भी नहीं पता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ भी पता नहीं, यहाँ पे उस पर भी डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दिया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अपना ABC ID card बनाने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना, यहाँ पे आपको सर्च करना DigiLocker। दोस्तों यहाँ पर आपको DigiLocker लिख के सर्च करेंगे। जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको DigiLocker का एप्लीकेशन आपको यहाँ पर सबसे ऊपर देखने को मिलेगा, देख सकते हैं यहाँ पे। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको DigiLocker application को फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से इंस्टॉल कर रखा है। इंस्टॉल करने के बाद क्या करेंगे, सिंपली आपको DigiLocker application को यहाँ पर आप ओपन कर लेंगे। दोस्तों आप जैसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे में continue with continue in English पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने मिलेगा स्किप का एक बटन। बस क्या करेंगे, यहाँ पर आप स्किप पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर आप नीचे देखेंगे गेट स्टार्टेड। बस क्या करेंगे, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपको DigiLocker में आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। अगर आपने अकाउंट पहले से क्रिएट कर रखा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, साइन इन पर क्लिक करेंगे। देखेंगे साइन इन पर क्लिक करेंगे। अगर आपने अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किए हैं, DigiLocker में अपना अकाउंट क्रिएट नहीं बनाए हैं, अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किए, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर नीचे देखेंगे क्रिएट अकाउंट। बस क्या करेंगे, इस क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, आपको देखने मिलेगा ऊपर साइड फुल नेम, यानी आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना फुल नेम लिखना है। यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग, आपके आधार कार्ड में जिस तरह से आपका नाम होगा, यहाँ पर क्या करेंगे, आपको अपना फुल नेम इस बॉक्स में लिखेंगे। उसके बाद देखेंगे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर क्या करेंगे, आपको अपना सही date of birth fill up करेंगे। यहाँ पर देखेंगे डेट, इस बॉक्स पे क्लिक करके मैं डेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस बॉक्स पे क्लिक करके मंथ सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे ईयर, यहाँ पर क्या करेंगे, आपको यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपका ईयर होगा यहाँ पर ईयर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपना नेम लिख देंगे। तो चलिए यहाँ पर आपको मैं अपना नेम भी यहाँ पर लिख लेता हूँ।
तो यहाँ पर अपना डिटेल्स को सही सही लिखेंगे। उसके बाद नीचे देखेंगे यहाँ पर आपको मेल फीमेल, अगर आप मेल है तो मेल पे क्लिक करेंगे, अगर आप फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे मोबाइल नंबर, यहाँ पर क्या करेंगे आपको एक अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको सही सही फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए एक मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे ईमेल आईडी, इस बॉक्स में क्या करेंगे आपको अपना एक ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो इसको आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर set six digit security pin, यानी आपको यहाँ पर सिक्स डिजिट का आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पर टाइप कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को फिलअप करेंगे। उसके बाद आपको एक आधार नंबर वहाँ पर फिलअप करने का ऑप्शन आएगा, आधार नंबर फिलअप करके आपको सबमिट कर देंगे, आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। क्रिएट करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, आप यहाँ से बैक आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करने के बाद, अपना अकाउंट बनाने के बाद DigiLocker में, उसके बाद क्या करेंगे आपको देखने मिलेगा साइन इन का बटन। बस क्या करेंगे इस साइन इन बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे आपको देखने मिलेगा आधार एंड यूज़र नेम। बस क्या करेंगे आपको यहाँ पर आधार यूज़र नेम पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे आपको सिंपली यहाँ पर क्या करना, आपको अपना आधार नंबर इस बॉक्स में क्या करेंगे आपको अपना एक आधार नंबर फिलअप करेंगे। जो नंबर आप आधार नंबर वहाँ पर दिए होंगे अकाउंट बनाते समय, यहाँ पर अपना आधार नंबर फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप जो पिन रखे थे, जो सिक्योरिटी पिन बनाए थे, उस पिन को आपको इस बॉक्स पे फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप साइन इन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर और यहाँ पर सिक्योरिटी पिन को टाइप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना आधार नंबर और सिक्योरिटी पिन को टाइप करने के बाद उसके बाद आपको साइन इन बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों साइन इन बटन पर जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स पे फिलअप करेंगे। यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है, मैं अपना ओटीपी को इस बॉक्स पे फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना ओटीपी को फिलअप करने के बाद फाइनल क्या करना, आपको यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर आप अलाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे अलाउ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सक्सेसफुली DigiLocker में आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नेम आ चुका है और यहाँ पर आपका प्रोफाइल फोटो आ जाएगा। जो भी आधार कार्ड में आपका फोटो होगा वो फोटो आपको यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर अपना ABC ID card को बनाने के लिए सिंपली आपको नीचे में देखेंगे आपको देखने मिलेगा सर्च का बटन, यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों इससे पहले आपको क्या करना, यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने मिलेगा बगल में इशू। बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस इशू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका DigiLocker पर जो भी डॉक्यूमेंट, जो भी आपका एडमिट कार्ड हो या मार्कशीट हो, जो भी यहाँ पर आपका रहेगा इशू, यहाँ पर आपको सारा कुछ देखने मिलेगा। तो यहाँ पर जो मेरा DigiLocker पर है, यहाँ पर फिलहाल यहाँ पर दो ही डॉक्यूमेंट मेरा इशू हुआ है, एक तो आधार कार्ड, एक पैन वेरिफिकेशन। तो यहाँ पर मेरा पैन कार्ड और आधार कार्ड यहाँ पर इशू है। तो दोस्तों यहाँ पर DigiLocker से अपना ABC आईडी कार्ड बनाने के लिए यहाँ पे दोस्तों आप नया Student है, पुराना Student है, यानी आप चाहे किसी तरह का भी Student है, यहाँ पर आप ABC ID card बना सकते हैं। तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है, थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना। तो यहाँ पर ABC ID card बनाने के लिए सिंपली आपको देखने मिलेगा नीचे में सर्च का बटन, सिंपली क्या करेंगे आपको यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर देखने मिलेगा सर्च फॉर डॉक्यूमेंट्स, बस क्या करेंगे आपको यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर देखने मिलेगा सर्च फॉर डॉक्यूमेंट्स, इस पर क्या करेंगे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप करना, यहाँ पे आपको लिखना है ABC. जैसे आप यहाँ पर ABC लिखेंगे, लिखने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में ABC ID card आ चुका है। सिंपली क्या करेंगे आपको यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा, एक नया फॉर्म यहाँ पर आपके सामने इस तरह से देखने मिलेगा। यहाँ पे आपका फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपका जो भी नेम होगा यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा ऑटोमेटिक, और आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। उसके बाद जेंडर भी यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आता है कि एडमिशन ईयर, तो यहाँ पर आप नीचे देखेंगे admission year, select admission year, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या करना, आपको अपना एडमिशन ईयर चूज करना है। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन होता है कि मैं अपना एडमिशन ईयर कौन सा फिलअप करूँ, कौन सा यहाँ पर एडमिशन ईयर डालूं। तो दोस्तों यहाँ पर आप जो करंट में जो अभी आप जो भी कर रहे हैं, जैसे आप इंटर कर रहे हैं या ग्रेजुएशन कर रहे हैं, जो भी करंट कर रहे हैं उसका एडमिशन ईयर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। जैसे मान लीजिए मैं अभी बीकॉम कर रहा हूँ, यानी मेरा ग्रेजुएशन चल रहा है, तो सिंपली यहाँ पर क्या करेंगे आपको उस एडमिशन ईयर को फिलअप करेंगे जो आप करंट में अभी एडमिशन करवाए हैं। तो सिंपली यहाँ पर क्या करेंगे आपको अपना यहाँ पर करंट एडमिशन ईयर चूज कर लेंगे। देन उसके बाद क्या करेंगे आपको नीचे में देखेंगे आइडेंटिटी टाइप, तो यहाँ पर नीचे में देखेंगे सेलेक्ट आइडेंटिटी टाइप, सिंपली आपको क्या करना यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पांच ऑप्शंस देखने मिलेगा। यहाँ पर जो अपना आईडी कार्ड बनवाएंगे यहाँ पर आप पांच तरीके से बनवा सकते हैं। सबसे पहले रोल नंबर, अगर आपके पास रोल नंबर है तो यहाँ पर रोल नंबर फिलअप करेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर फिलअप कर सकते हैं। अगर आप न्यू एडमिशन लिए हैं, अगर आपके पास रोल नंबर भी ना है, इन रजिस्ट्रेशन नंबर भी ना है, इनरोलमेंट नंबर भी ना है, तो आप यहाँ पर एडमिशन नंबर से भी आप अपना आईडी कार्ड जनरेट कर सकते हैं, आईडी कार्ड बना सकते हैं। अगर आपके पास इन चारों में से कुछ नहीं है तो यहाँ पर आप देखेंगे नन पे क्या करेंगे क्लिक कर लेंगे। नन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे नीचे में आइडेंटिटी वैल्यू, तो यहाँ पर नन में क्लिक करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर आइडेंटिटी वैल्यू में क्या फिलअप करेंगे, तो आइडेंटिटी वैल्यू में आपको यहाँ पर फिलअप करना, जैसे आप टेंथ किए हैं, टेंथ या ट्वेल्थ किए हैं तो आपके पास रोल नंबर होगा या रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, जो भी होगा यहाँ पर आप क्या करेंगे फिलअप करेंगे। अगर आप आइडेंटिटी टाइप यहाँ पर क्लिक करके सपोज that मान लीजिए रोल नंबर फिलअप किए हैं तो यहाँ पर क्या करेंगे आपको अपना करंट में जो भी आप जैसे ग्रेजुएशन कर रहे हैं या इंटर कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उसका करंट का जो रोल नंबर होगा उस रोल नंबर को आपको सिंपली यहाँ पर सही सही फिलअप करेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास दोस्तों यहाँ पर मैं एक न्यू एडमिशन लिया हूँ तो यहाँ पर न्यू एडमिशन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप कॉलेज में चाहे आप यूनिवर्सिटी में जहाँ पे एडमिशन लेते हैं, सिंपली यहाँ पर न्यू एडमिशन पे क्लिक करके अपना यहाँ पर एडमिशन नंबर यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप किसी तरह का भी Student है यहाँ पर अपना ABC ID card को बना सकते हैं और उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली मैं अपना एडमिशन नंबर यहाँ पर नीचे में फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना आइडेंटिटी वैल्यू यानी अपना यहाँ पर नंबर फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप कोई सा भी नंबर फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास रोल नंबर भी नहीं है तो यहाँ पर आप कोई सा भी एक नंबर फिलअप कर लेंगे, four digit, five digit, six digit, seven digit यहाँ पर अपना फिलअप कर लेंगे। उसके बाद आपको नीचे में देखेंगे सेलेक्ट इंस्टीट्यूट नेम, यहाँ पर क्या करेंगे आपको नीचे में इस पर क्या करेंगे क्लिक करेंगे। एक दो बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका क्लिक हो जाएगा। क्लिक होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप करेंट में आपका जो भी चल रहा है अभी, जैसे आपका इंटर कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप कौन सा यूनिवर्सिटी में चल रहा है आपका, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो कौन सा यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको अपना यूनिवर्सिटी यहाँ पर देख लेना है। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है तो ऊपर देखेंगे आपको एक सर्च का आइकन मिलेगा, इस सर्च आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा सर्च का बॉक्स, इस पर क्या करेंगे आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना यूनिवर्सिटी का नाम टाइप करेंगे, जो भी यूनिवर्सिटी से आप यहाँ पे चल रहा है आपका कोर्स कर रहे हैं उस यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर आप फिलअप करेंगे। तो सपोज that यहाँ पर मैं अपना पटना यहाँ पे चूज करता हूँ, पटना। तो यहाँ पर देखेंगे जैसे मैं पटना लिखा तो यहाँ पे पटना यूनिवर्सिटी पटना, तो इस तरह से आ रहा है। जो भी यूनिवर्सिटी से करेंगे उस यूनिवर्सिटी का नाम आप यहाँ पर जैसे फिलअप करेंगे तो यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा। तो सिंपली क्या करेंगे आपको अपना यूनिवर्सिटी का नाम फिलअप कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर मुझे बहुत सारे comment भी आया, सर मेरा यहाँ पे जो एडमिशन ईयर नहीं आ रहा है, यहाँ पर इंस्टीट्यूट नेम नहीं आ रहा है, यहाँ पे फिलअप करने का नहीं आ रहा है। दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, आपको अगर इस तरह से प्रॉब्लम आ रहा है दोबारा आप लॉगिन करेंगे। अगर आपका यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है क्या करेंगे, दोबारा आप फिर से यहाँ पे DigiLocker एप्लीकेशन को ओपन करके लॉगिन करेंगे तो आपका यहाँ पर सारा कुछ फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर अपना सारा कुछ को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको नीचे में देखेंगे गेट डॉक्यूमेंट। सिंपली क्या करेंगे आपको गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा यहाँ पे इशू हो रहा है। यहाँ पर पहले मेरा क्या था, दो डॉक्यूमेंट था, एक तो आधार एक पैन, लेकिन अब जो यहाँ पर मेरा ABC ID card भी यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर देखेंगे फेचिंग हो रहा है, तो आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अभी भी लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पर आपको दस से पंद्रह सेकंड आपको वेट करेंगे। वेट करने के बाद यहाँ पे आपका फेचिंग हो जाएगा और आपका जो ABC ID card है यहाँ पर इशू हो जाएगा। इशू होने के बाद दोस्तों तब जाके यहाँ पे आप इसको पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। तो यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड करने के लिए सिंपली क्या करेंगे, आपको देखेंगे, आपको यहाँ पर देखेंगे राइट साइड आपको जो भी आईडी कार्ड को डाउनलोड करना उसका राइट साइड आप देखेंगे थ्री डॉट देखने मिलेगा। सिंपली आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। जैसे थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप पीडीएफ में डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको नीचे में देखेंगे थर्ड नंबर में देखने मिलेगा व्यू पीडीएफ। सिंपली आपको व्यू पीडीएफ पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा यहाँ पे जो ABC ID card है इसको बोलते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर देखेंगे मेरा नेम वगैरह, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर वगैरह, ABC ID number वगैरह, और यहाँ पर क्यूआर कोड भी यहाँ पर आ चुका है, तो इस तरह से देखने मिलेगा। इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको नीचे में देखेंगे डाउनलोड का एक बटन मिलेगा, सिंपली आपको इस डाउनलोड बटन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा ABC ID card है यहाँ पर मेरे मोबाइल में यहाँ पर सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ पे डाउनलोड हुआ होगा। सिंपली मैं यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, सिंपली आपको अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, आपको एक फोल्डर मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे में डॉक्यूमेंट्स एक फोल्डर बना होगा, आपको एक मिलेगा डॉक्यूमेंट्स, इस पर क्या करेंगे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक और भी देखने मिलेगा इसके अंदर DigiLocker का एक फोल्डर, सिंपली आपको इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक और फोल्डर देखने मिलेगा इशू, बस क्या करेंगे इस इशू फोल्डर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा ABC ID card यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए इसको मैं ओपन भी करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि मेरा यहाँ पर ABC ID card यानी एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स यहाँ पर मेरा डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करके भी देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो मेरा आईडी कार्ड है यहाँ पर सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है, सक्सेसफुली यहाँ पर मेरा आईडी कार्ड बन चुका है। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपना ABC ID card बना सकते हैं और बनाने के बाद डाउनलोड भी कर सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं।